नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं YOUTH INFO. दोस्तों, इस चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, बात करने वाले हैं कि 12000 स्पेशल स्पेशल टीईटी उर्दू अभ्यर्थियों के बारे में। तो चलिए चर्चा को शुरू करने से पहले रेड कलर के बटन पर क्लिक करके फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो मेरे नए मेहमान हैं, और जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि इस चैनल का अपडेट हमेशा आपको मिलता रहे। टीईटी उर्दू अभ्यर्थियों के मामले में सर्वोच्च न्यायालय जाने के लिए राज्य सरकार की तैयारी दो से तीन दिनों में पूरी हो जाएगी। शिक्षा मंत्री कृष्णनंदन वर्मा ने शनिवार को बिहार विधान परिषद में प्रतिपक्ष के नेता रह चुके प्रोफेसर गुलाम गौस एवं पूर्व मंत्री अब्दुल गफूर के सामने ये बात कही। प्रोफेसर गौस ने बताया कि शिक्षा मंत्री श्री वर्मा ने प्रधान सचिव आर के महाजन से फोन पर बात करने के बाद बताया कि दो से तीन दिनों में सर्वोच्च न्यायालय जाने की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। आपको याद होगा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 4 अप्रैल को प्रोफेसर गौस के नेतृत्व में कारवाने उर्दू के प्रतिमंडल को आश्वस्त किया था कि 12,000 स्पेशल टीईटी उर्दू अभ्यर्थियों के मामले में सरकार सर्वोच्च न्यायालय जाएगी। प्रतिनिधिमंडल ने मुख्यमंत्री को बताया था कि राज्य के प्रत्येक प्रारंभिक विद्यालय में कम से कम एक उर्दू शिक्षक देने की योजना के तहत उर्दू शिक्षकों की बहाली के लिए विशेष उर्दू शिक्षक पात्रता परीक्षा ली गई थी। आपको पूरा मामला बताते हैं कि परीक्षा में पूछे गए त्रुटिपूर्ण सवालों के बदले अभ्यर्थियों को ग्रेस दिए गए थे। इसके खिलाफ कुछ अभ्यर्थी पटना उच्च न्यायालय चले गए थे। न्यायालय ने त्रुटिपूर्ण प्रश्नों के बदले दिए गए ग्रेस को सही नहीं माना और उन त्रुटिपूर्ण प्रश्नों को विलोपित कर रिजल्ट को प्रकाशित करने के लिए कहा। इससे ग्रेस से के साथ जो अभ्यर्थी पास हुए थे उनका रिजल्ट प्रभावित हो गया और करीब 12,000 अभ्यर्थी इस ग्रेस से प्रभावित हो गए। तो हाई कोर्ट के फैसले से 12,000 उर्दू शिक्षक जो थे उनका रिजल्ट प्रभावित हुआ और इन्हीं के खिलाफ जो हमारी सरकार है वो सुप्रीम कोर्ट में केस दायर करेगी ताकि इन 12,000 अभ्यर्थियों को न्याय मिल सके। तो यही पूरा माजरा था इन उर्दू टीईटी शिक्षकों को लेकर। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसको लाइक कीजिए, दूसरों तक शेयर कीजिए ताकि सभी शिक्षकों को इसके बारे में जानकारी मिल सके। मिलेंगे फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय शिक्षा, वंदे मातरम।